गायत्रिया मुखविदाना ये अर्थवाद उच्चते गायत्री उपासना में जो मुख रूपा वस्तु है जिसके वजह से इस उपासक को किसी प्रकार का पापाद इस परशन नहीं होता उस मुख का कथन करने के लिए अर्थवाद आर्म करते हैं एतत धवैत जनको वैदे हो बुडिलम आश्वतराश्विम वाचा येन्नु हो तक गायत्री वित अब्रूथा अधक अधगं हस्ती भूतो वहमि वहसीती मुखगं हैस्या समराट नविदान्च कारेति हो वाचा तस्या अग्निरेव मुखं यदि हवापी वन्निवाग वन्न वाग्नव अभ्याद दाति बहविवापी बहविवा अग्नव अभ्याद दाति सरम्न वतत संधाति एवा गणहीवं विद्ध यद्यभी पहविवापों कुरुते सरम्नेवतत संषाय शुध्दपूतो अजरो अम्रतसं भवती एत धवय त जनको व controll वैदे हो काते उस गायत्री विज्ञान के विशय में यह वीदेह राज्जनक ने अश्वत राश्व के पुत्र बुडिल से यह बात कही थी अरे भाई तुम्हें तो बताता पहले कि तुम बड़े गायत्री के उपासक हो गायत्री के मर्वों को जाननी वाले हो और अथा लेकिन आंदर मैं यह देख रहा हूं तुम क्यों हाती बनकर मेरे को वहन कर रहे हो कात्री बुटो वहसी वास्तों में तुम गायत्री तत्त्तो का ज्यात्ता हो ऐसा तुमने पहले बतलाया था अभी तेना अगर अब रूथा पहले बताये थे आपने ऐसे अधे लेकिन अंतर आप मैं कुछ समय बात देख रहा हूं आपको कि कात्री बनकर आप मुझे डोरे बात है भार क्यों डोत्ते हो आप तब कहते हैं मुकम ही अस्या समराठ नवेदान चकार रहा है यह समराठ उपास में बहुत मुक्यत्रठी हो गया इसका मुख को ही मैं नहीं जानता था कौन से मुख वाले हो करके गयत्री सरो पाप विनाशनी होती है वह आदि देविक सुरुख मैं नहीं जानता था तस्या अगनी रेव मुखम तब कहता है देखो उस गयत्री का मुख अगनी है बीच में जोड़ लेना यह आप जानते हो तो बताईए तब उनने का हां सुनो कुछ अगनी ही इस गयत्री का मुख में जाए यह वापी यत्यापी मान लेया जाए बहु इव अगनव अभ्यादती बहाहतर लगडि पकडि जो से जोड़ालती हो साफ़स को जीरे जीरे भसम कर आप पुरा भस्म हो जाता है सर्ववम्यवत सं दहति वो हो सारे चिज़ंक को वागनी पूर्ण रुप्र भस्मी भूत कर देता है एवं विद्ध यद्यपी इसी प्रकार से मुखरूप अगनी का ज्यान से विश्व्जुकाहित्रिक विद्यावाला हो वह विद्धि यद्यपी बहुई वपापं कुरूत बहुत परिग्रह करता है बहुत प्रकार कर पापों को कर देता है तो भी सर्वम्मेवतत संपसाय वह सब कुछ नाशी हो जाएगा तो कुछ यह बचेगा है क्यों प्रतिक्रह पाप से मतलब क्योंकि पहले प्रतिक्रह का विचार हो ना एक पाथ दो पाथ सारा जगती हुई लगा तो यह पाथ उसे जादा नहीं हो सक कार बी देता है तो भी सर्वम्मेवतत संपसाय वह सर्वके चम्हां को संपसाय पर भववती शुद्धोववती पूतोव भवववती अज्रों эксп आंधव अमृता वह संपद कि अन्वाट होता है रहिगा है तुग को पर परतिक्रह चरत पनींदौ्स को वह नश्ट कर देता है नाश कर देता है समसाय मने नाशायवावति अतेव शुद्धह पूत्धह अजरह आमर्दह संभावति बाशिकार तत्मने तत्र गायत्र विज्ञान विशे तत्मने तत्र तत एतद्वाई तत है ना उसको पहले तत को लेना पड़ता है तत एतद्वाई जनको तत मने उस गायत्री ज्ञान के विशे में एत्द यह जो कतन हुआ था क्या कॉण किससे किया कते जनको वह देहो जनकनामक राजा विदेहनगरी का राजा है उसने बुड़ेलोन नामत हुआ पुड़ेल नाम गृषे किसका बेटा था वुड़ेल नाम क्यों आश्वत राश्वि थी तम प्रतिकल अगतवान उसके प्रतिन व्क भुषि पेशन हो गया इसके सो गएmile ऑठ करें ओहो प्राशरी की बाते वाई गायत्री वेत्ता हो करके हाती वन गया यह सांद्प एक या श्री को प्रकट करने के लिए यह दो अभियोंका प्रेव यह तो यह यहां पर आपे यह दो लोगने इतिये ततत यत्तं गायत्रिवित अबूथा गायत्रिवित अबूथा इसलिए हमें आश्चरी हो रहा है क्योंगि पूरु में मेरे से जब कभी संबंद रहा तब आपने बात कहा था कि मैं गायत्रिवित हूं मैं गायत्रिवित ह हूं गायत्रिवित हूं गायत्रिवित के उपासक हूं ऐसे आपने पहले कहा था खिमिदम तस्य वजस उनन रूप में देख रहा हूं प्रतिकरह दोश ये न प्रतिकरह दोश है न असती वो तो वो भी अहीं ये आग गईत्रवित है फिर प्रतिकरह जने दोश्य कारण। आप हाती बनकर कैसे विचर रहे हो और सामान ढोरे हो मुझे भी ढोते हो सब को ढोरे हो साप्रत्याहा राज्या समारितस्वन जब राज्य के द्वरा अपने पूर्वर सिति का समर्ण करा दिये जाने पर वह बोलता है कि मुखं गायत्र ये समाद अस्या एसम्राठ नविदान्चकार नविध्यातवानसुति होगा अच्छा उसे जवा में कहा हे सम्राठ मैं इस गायत्रे माता का मुख है वो मुखरूपा जो अवयव है अंग है उसको मैं नहीं जानता था एक आंग विकरत्थ गायतर विज्ञानमा आभलम जाता। एक आँज का विखल होने के का अंट से रहीत हो करगे मनो पासना किया। और अवी मुख रूपी मुख्य अंग के रहीत हो जाने के कारण से। चोटा मोट अंग में जैता तो चलो बर पुंर्णि में थोड़ी कटते हो जाती हो पासना में थोटा मौ जोटा में पासना में हो जाता है कुछ थोड़ी Kia हो United पुन्य पापों के निवनाधी कारण से आप शतायू नहीं हो पाते हैं जल्दी मर जाता है शरीक क्यों मर गया जल्दी शतायूर वही पुरुशा शुर्तियों ने कहा युगानुसारन तत्तत्य समस्रानुसारन सो सो साल काद्वी होगा करता है क्यों इस सो साल को जीबा रहा है अपने ही पुन्य पाप करम ऐसे हैं आपने ही पूर कृत जो है उपास रहे हैं इसमगरा ऐसे हैं जो कि हमें जल्दी ले चलते हैं यहां से कुछ न कुछ गडबडिया है जिसके उसे पूरा आयू कोई जीवित नहीं रहता है और उसे मुक्य अंग ही छोड़ दोगे तब वसारा करम ही बेकान हो जाता है निश्वन हो जाता है को ही करें मुखरूबी मुक्य अंग का ना करने से क्या हुआ एक आंग का विकलत वात गायतर विज्ञानम्म मेरा यह जो गायतर उपासना है पाफलम जातम निश्वल ही हो गया है जल्दी से चिंदन करना शुरू कर दे अईसे मनन करता हो गयतर जब तब पूरा विज्ञान से अपासना कर डालो तो ये हाती की योनी से जल्दी मुक्त हो जाओंगी क्या है वह मुख अगनी रेव मुख है जिसके माध्यन से गायतरी सगल पापूं को स्वाह कर देंग अगनी कैसे मुख हो सकता है गाहित्री का इधी हवापी बहविव इंधनम अगनव अप्यादती लोके काहा सर्मेव तत संधत्येव इंधनम अगनी काते हैं यदी मान लिया जाए हवापी सब जो है दृड़ निश्चे के साथ कुत्रं करने के लिए साध्रस्ता को गटाने के बहुत सारे अधनम को आप अगनव अभ्याददती अध्याधान कर देते हैं तो कि आब अगनी में डालते जाते दिरे-दिरे कर गिया तो क्या होता है लोक ऑशेल करते हैं तो भी वह अगनी सर्वंसंद्धती उन सारे वस्तों को सारे इंदन को जला एत आत कर लिर धरु उन्हें को राक्र देता जला करके । कौत आग्निहिंख एवभ और क्हायत्रिया हां एसी प्रकार से इवभ मैस्त अधरी दार्ट का बैस्ति अगनीक psycharch जन सुनदेखन मतलब कर उस तरह को पास कोशा यह स्वयम गायत्र आत्मा अगनी मुक्त यह अगनी मुखन अग्नी रूपा हो घाइट्र से-वैं-ग डेल रूपा होगा अलग अलग लेते हैं न सुभा दौपः और शाम तरकाल संध्या का इनों अलग अलग से बिताओंगा ध्यान हर जिसका अलग अलग ले इस तरह से हो जाता है तदोत यहां पर भी कहते कि देखो आप अपने गायत्रियात्ता जो हो रहे हो अंग्यास करने आसाधी के माध्यम स कर लिए मगी मुखवाला हूं कि अगनियात्तव विश्ष्ष्ट गायत्रीं रूपा मैं हो श्यद्य निशे करने मात्र से जब भूव नापने कुरूदे प्रति रहादी दोशम इलेशा निवी बहुत से बहुत करने के समान करता है और प्रतिक रहां तो जोषम को ग्रहन क कर रहा है संपसाय भक्षित्वा उनसा को भक्षन करके स्वाह कर देता है कि शुद्ध अगनिवत पूतष्च वह शुद्ध ही रहेगा अर्द अगनी किस्वान पवित्र ही रहेगा उस दोष के प्रिक्षासे जो होने वाला जरत और मृतत को त्याक करके वह अजर और अमरत हो जाता है इस प्रकार से जो है गहत्री ब्रहामन बड़ा विस्तार रुपेना हो गया अब शुरू होता है उपस्थान ब्रहामन द्वार के लिए प्रार्थना दो प्रार्थना है दो मंत्र यहां एक मंत्र आधिति से प्रार्थना करने के लिए दूसरा मंत्र अगनी रुभी मुक्सी प्रार्थना करना है अगनी से प्रार्थना है दो प्रार्थना है कि पहले तो मुर्दा जाता है अगनी में ना मुर्द वहां से प्रार्त्रा करना पड़ेगा। एने विप्रीत क्रम से प्रार्त्रा होता है। यहां तक एक मंत्र समात्य। अपने मार्ग देने के लिए। और दूसरा मंत्र अगनी से प्रार्त्रा किया जा रहा है। द्वार प्रदान करने के लिए। सावित्रम और आगनेयं चे उभयात्म को उपस्थान में। सावित्र अपस्थान में आगनेयं उपस्थान में। एक ही ब्रहमाण में दोनों बातों को रखते है। हिरण मैये न पात्री न सत्यस्य अपहितम मुखम। आजित्य मंडरस्त जो उस सत्य ब्रहम का द्वार मुखम ने द्वारम अपहितम ढखा है। किससे एक जोति रमए पात्र से ढखा हुआ है। स्वर्ण के समान चमकील है, वेष्टी और समिष्टी अहंकार रूपा वह जोति रमए एक पात्र के समान पात्र है। जिससे वह आजित्य मंडरस्त पुरुष्वूता हिरंडिगरव सत्य आत्मा सत्य ब्रहम ढखा हुआ है। पस अपना हंकार ही है कुछ नहीं। वेष्टी समष्टी उभयात्व का हंकार है। जो आपको अपने सत्य ब्रहम को अनभो करने में रोक रहा है। वेष्टी आत्म का हंकार उस अंतर्य में ब्रहम को अनभो करने में दे रहा है। पर समस्टियात्म का हंकार भी रोग देगा आपको वह सत्य प्रंतक पहुंचने में इसलिए वेश्टी समिष्टी वह यहां तक जो हंकार है यहीं यहां पर पात्रम इवा पात्र वहां हे पूशन हे आजित्मनेश पूशा देवता समी का पोशक परभात्मा तत उस पात्र को तम मुझे आपने क्या करना कि सत्य धर्माया मुझे सत्य धर्मा के लिए उस सत्य ब्रंग दर्शन हेतु दृष्टे अनुभव करने हेतु आप जयोसे अपावरणू दूर करें ह हटा देवे हे पूशन कैंद्शन हे जगत के पोशक हिया आप है एक हर्षै निरंदर क्रति शील प्रमात्मा है कि सभी मन करने वलब पत्मा हे सूर्य कि सूर्य शुर्य वनति श्राजापत्य सुखल प्रजापत्यों के जनमदाता रश्मीन व्योह अपने रश्मियों को विगटित कर दो समूह और अपने आपने कदद कर लो हैं आपने यह सम्हारों आप हैं आपने चाल लिजिएगा ताकि मेरे को आपका दर्शन करने में कोई बाधाना होगी तेज वृतिरूप आम कलियान रूप घंते पशना इसलिए और मैं आपका कौन सा रूप देखना चाहता हूं कि आपका कलियान तम रूप है तेज रूप है वो रूप को मैं देखना चाहता हूं उसको मैं देखूंगा यो आसो आसो पुरुषा सो मस्मी क्योंकि यो आसो जो वहा है कान वहा पुरुष जो साधितिमडस पुरुष है वही मैं हूँ इसे मुझे आपका दर्शन का अभेद भाव को प्राप्त कर दर्शन करने के पूर्ण अदिकार है अतेवा मेरे कौप अद्वार को खोलिए आध्यातिक वाईू है और आज दहीत के वाई रुप सूत्तरात्म declara जो मैं जोंत्य नुदिक वाई रुप सूत्तरात्म को प्राप्त होँ'll क्योंकि अब यह ने रजशारीर है भसमन्तता अको प्राप्त होने जा रहा है इसलिए मैं यह प्रार्तना करता हूं शीगराजशाब हमें द्वार खोल दीजे तागे मैं उस यह जो आध्याप्तिक वाई है वो आधितिक वाई रूपा यह जीवात्मा जो है वाधित वाई रूपकोने वो सुत्रात्मा के साथ एकी भूत हो जावे एतधर तब द्वार को स्चाइब हो लिए है इस प्रकार से अजीमुंद्टस पुर्ष्षत सत्य प्रार्टना लगे पषचाथ आगनी सीवा करता है ओम क्रिदो स्मरों क्रुटम स्मरों है मेरे संकल विकल पाथक मन्द अब तो आपने किये हूइ एक सुमरन करो ए अध्यों कर्दो काते हैं मन को हे संगल विकल पात तक मन तुम अपने कृतम स्मरो कियोए कर्मों को स्मर्ण करो कर्दो स्मरो हे कर्दो स्मरो कर्दगं स्मरो हे मान स्मर्ण करो बस उसी का स्मर्ण करो जो स्मर्ण करने योग ये श्यव करम है उसी का समर्ण करो इसे दो बार कहा है कृतो समरो, कृतगुं समरो हे कृतो कृतगुं समरो सिरा वो सकते थे हे कृतो समरो हे संगलर मन समर्ण करो कृतम समरो किसका समर्ण करो जो किये वे शबकरमों का समर्ण करो आशबका नहीं इसे द्विरावर्ति किया ग्यापन करने का समय आ गया है हे अगने नया मुझे ले चलो सुपथा राये हे अगने हे अगनी देधा हमें अपने करम भोग करने के लिए सुपथा शिब मार्ग से ले चलो राये का मतलब अपना करम फल अपने शुब करम फल को रई शबसे का आईश्वरी हो रई कते है आईश्वरी को धन को आईश्वरी क्या है अपने करम फल उस करम फल रुपी राये उस रई को भोग करने के लिए सुपथा एक सुन्दर मार्ग के द्वारा मुझे ले चलो अस्मान विश्वान देव वयुनानी विद्वान क्योंकि जो है हमारे द्वारख किया गया विविन प्रकार के कर्म और उपासनाओं को आप अच्छी तर से जानते हैं ज्ञान एवं कर्म वयुनानी विश्वानी विद्वान ज्ञाने उम कर्म को मिला करके विविनाने विश्वान मेनी विवित प्रकार का बेरदर के वे कर्म और अपासना हों को आप हे देव अच्छी तरसे जानते हैं योधि अस्मत जुहरानम एनहा कहते हैं ले सब से मुख्य बात या है लेकिन जुहरानम एनहा ये जो अत्यनत कुटिल कर्म मेरे से हो रखा है पाप उसको तुआ तुरंट अस्मत मुझसे योधि अलग कर देना मेरे से जो हुए हैं पाप कर्म, कुटिल कर्म चिन कर्मों से के कान से मुझे बंधन की संभावना है उसको आप मुझसे छेदन करके अलग करके जैसे अगनी से जब सूर को तपाए जाता है जो सोना को तपा दिया जाए वो सोना क्या करता है आपने मलों को अलग कर देता है तो जब आप अगनी आज मुझे इस तरह से तपाईए इस तरह से कृपा कीजिए कि जो मेरे सकल पापकर मुझे से अलग हो जाए को इस टांदे नहों भोगतेम अरे मैं तुमारे लिए इतनी सेवात कर दूँगा पफ्षा यूग तेरी पाप्पों को मैत लइ कर दूगा nager ज़्य worker मेरे को यूओम मिलेगा प्रीपंड में कोई सेवा निए करना चाहता है। निश्काम करम योग तो बहुत उपदेश है। उपदेश मातर के लिए रह गया है। निश्काम करम योग कितने करते हैं। सकाम ही होता है। निश्काम करम बहुत कम होता है और कभी-कभी हो जाता है। कभी कभी नित्य निरंदर जो सिवाएं होती उन समय निश्काम बाहव से करमयोग करना बहुत कठिन काम होता है असंभव नहीं है हो सकता है लेन उसके लिए सजग रहना परता है बहुत सजग रहना है मानसी वर्ति और वास्राओं पर बहुत जबर्दस्त नियंत्रन होना चाहिए तब ही सब्सक्राइब ने तो अंदर से और कोई चीज़ चाहे न चाहे हमने देखा है अपने आपका भ्यान वह है एक इच्छा जरूर रति अंदर में कि जिनके हम सेवा कर रहे हैं वह हमारी वा कि यह क्यों चाहते हैं यह आकांग्षे गलत है लेकिन यह इच्छा पतानी सभी के पेट के अंदर आइसा चिपा वह चिपका भी है वह तो निकालना बड़ा मुश्किल है कि बड़ा कठीन काम है कि करना तो आसान है कर्मयोग निश्काम करना बड़ा इसने कठीन हो और यह आम जंदा कुपदेश द्याज है खुद में तो संभव नहीं हो रहा है तो दूसरा को पूलने से क्या खाइब आप एक शाय आते हैं साब में है कुछ न कुछ इसने आपर कहते हैं बड़ी अगनी देवताइब आप एक शाय रखे मैं तुम्हारे पाप करमों से अल तो मुझे ग्या देगा तक काते भगवन इस समय तो मैं मुर्शो दशा में पढ़ा हूँ आप याद तक कब मारे पता नहीं किसी विक्षन कट हो सकता है ना कनेक्षन कट हो जाएगा तो क्या करूँ इसलिए नमुक्तिम विदेम भूष्टान थे भूयो भूयो अनेक अधीनेक अनेकों के अनेकों के संक्या में मैं आपको इसमें मनी मन बारंबार बारंबार नमस्कार का विदान कर सकता हूँ और कुछ भी करने में समय यह शरीरेंद्रियां समर्थ नहीं इसलिए मैं भूष्टाम कर दिया बारंबार अतिशयेन अनेकों अनेव को है नमस्कार को इस कि यह प्रकार से अप्रा थान होता है योग जयान कर्म समच्छेकारे किये ज्वार घ्ञानगारे necessarily do का रम करने वाला जो ग्यान में उपासना उपासना उपासा खरकмо डोनुंका समच्च प्रगनिष्ठान करने वाला अन्तकाल यह आधित्यृ प्राष्ठ एधी वो अन्तकाल आने पर आधित्य सिससे प्रार्थ्ह सक्रता है तीन फ्रसंगों गाईत्रिया परिय प्दम आउत्म आधित नं darшейों ले कि आक्रति अलिक के रहें कि गायत्तिरी का प्रकण का मतलब गया गायत्तिरी का चौधा बद गोने वही आजिति मुद्द स्पुरूश है ना परो रजे से बदम का दिया दर्शेते बदम तो इसलिए बो तो आजिति प्रासंगित चतुरत पाध्रेन जूपसित्ता उसे संबद्ध होने करनाते यहां अपर अप्रासंगित आजिति प्रारत्रा नहीं है यह अप्रासंगित की है इसलिए लाशेगर करते अस्तिच प्रसंगो यह आजिति के यह आप्रसंग अप्रसंग अप्रस्तुत है ऐसा मत सोचिये यहां प्रसंग है उसका वो प्रस्तुत है यहां क्यों गायत्रिया तुर एक पराहुं से लीए आपएव प्रकृत था और यह आगे उसको बढ़ा करके उसकी प्राहँ परणा जला ध्यान मैं बता है दो चतर पाज क्यूति नगश्चान करें व those प्रकार पात्र के द्वाराप करते क्या है इस्ट वस्तु को धक के रख देते हैं उसी प्रकार से हम सब के इश्ट पुता पदार्त सत्या के ब्रह्म उसको जो तिर में मंदल के द्वारा धकने के समान धकावा वासा धकी नहीं सकता कोई उसको किसे कते हैं मंदल अपिहीतम इवा भाशिकार चोड़ें क्यों अपिहीतम इवा कि आ समाहिते नच्चेत साम अद्रिशत तत अच्छप है कि आ समाहित्चित्वारों के द्वारा वाद्रिशन नहीं होने के कांग से कोदिया गया धके हुए के समान धकावा है अच्छा यहां पर ब्रह्म पर चार नंबर टिपन है सत्यात्यम ब्रह्म शब्दगार्द लिख दिया अनने रवी ही ठेक है कोई बात रहे तेन उसके बाद में आप निचे देखें पांच नंबर टिपन उसी के तदित्यापितम था वित्यारत युद्या हूं उसके बाद क्या है कि अन्यायम ब्रह्मा वे गलत है और यह तो नियायम नहीं होनी चाहिए सबसेपे लिए दोश दूसरे यह दोनों शब्द रवीह के बाद होना जाहिए चाहिए रवी का व्याख्या है और न्यायं नहीं नायं ब्रह्म नायं होनी चैने नायं शुद्ध ब्रह्म यह होना चैने रवी के बाद, यह होना ही नहीं चाहिए, पहासंबद है पिल्कुल, इसलिए उसको बनाई यह पाथ नायम, न्यायम को अटाके, न्यायम गलत है, नायम होना चाहिए, और केवल ब्रह्म नहीं बोलना, शुद्विश्शन देदना, नायम शुद्ध ब्रह्म, इस जो सत्याक् का बल ओचीजे न, इसलिए वो कोई भ्रांती कर सकता है, सत्याक्य म्रह्म ने, सत्य ब्रह्म, बिल्कुल, शुद्विश्द ब्रह्म, इसलिए ठीका है, तो ठीक, टिपन कारना बता है, वो सूरी से संबद होने के नापने, यहां शुद्ध ब्रह्म नहीं है, नायम शुद अशुद्ध ब्रह्म नहीं है, अशुद्ध ब्रह्म नहीं है, अशुद्ध ब्रह्म नहीं है, अशुद्ध ब्रह्म नहीं है, अपिहीतम मुखम, मुख्यम स्वरूप, मुख्यम स्वरूप, मुख्यम स्वरूप, मुख्यम स्वरूप, मुख्यम स्वरूप, मुख्यम Benny के समान नहीं जबार्थाघ्यां दशन प्रतिबंद कारण बार्थाज डर्शन के प्रतिबंद कारणわか कारण को दूर करने के लिए प्रतिबंद के दग युइद्धान कारण के अदित्वित अब वे लोगन है यह शोन जगत-पोशना पूश-अ-ब पूश्ण। आप पुशा है सवीता देवता है आप क्या गरें तत उस प्रतिवंद कारण दर्शन के प्रतिवंद कारण पूता पात्र के समान पात्र जो आपका जोती रुमे थीखा अत्यंत तेजस्वी मंदल जिसको पार करके आपको देखना संभव है उसको अपावर्दं कुरो सत्य धर्माय के मैं सत्य धर्मा हूँ अर्था सत्य अवितताह कर्मो पासन संकल पाहा आदिये एवध धर्मा यस्य सोहमम इत्यरत तस्मई मैं कैसा हूँ अपने लिए बोल रहा है साधग के मैं सत्य धर्मा हूँ आप सत्य धर्मा क्यों है क्यूंकि आँ मैंने आविथत अमिठ्या पूता कर्मो पासन संकल पों को किया है शुर्थ युक्त होने से वो अमिध्या है कि एयों सथिल्ट एपूंद व संकल्पूं को करमवाफन शंकल्पूंग को मैंने कर किया और इसका अनुष्ठान किया है अतेव जो है आप इसको दूर करें सत्य धर्मायों ताज़र्श मेरे लिए आप अपना यह मंडल को समेट लीजिए इसकी वाक्ति धर्मायों सत्यम धर्मो अस्यममा स्वहम सत्य धर्मा तस्वही तद आत्भूदाई प्यार कहने का मतलब मैं आप ही करूप में दूसरा रहो है अरद मेरे स्वहर आप में वासम भेद नहीं रहा गया है उपासन करते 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 इस मनन अवस्ता मेरे सिद्धी यह हो गया मुझसे आप से कोई भेद नहीं है दिर्ष्टे मने दरशनायो अनुभवाय तिर्थ स्वहर शुरुप आन भूदि करने के लिए मेरे अपना वास्तिक सुरुप इननगरव रूप है उस सुरुप को अनवो करने के लिए आप बाधकों को दूर करें पूशन इत्यादे न नाम आनि आमंत्रन आर्थानि स्वितु बाध में जितने भी सम्बोदन दिया है पूशन इत्यादे वे नाम भगवान का जो है वस आयत में पृष्ट्रविता का जो आमंत्रन करने के लिए ही है सम्मानना अर्थानितु दिनके सम्मानित करने के लिए पूशनित पर आक औरत मा सम्दे और आमंत्रन करने के लिए अत्व रिशिक गच्चत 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 ग सब्सक्राइब कर दोचार घंटा सो जाए तो बसो के काम खतम हो सारा काम खराब हो जाते नियुद्ध यह सो भी कर बैठे हैं तो बड़ा मश्किल हो जाए प्रणय व्यवस्ता बिगड़े अंशार को एक छन केले भी विश्राम लिए विना निरंदर अनंदकालों से चलते आरहा है यह चलिए रहा है आगे चलते भी रहे हैं जी दिन उसका संतुलन विगडेगा समझें बहुत है यह लुदम जाता है पुरणम के ज़ाता है प्रत्विए सब को भस्मगर डालता है तूफान चेरे में एक लिए परेको नियुकर बहुत है तो अबी तो व्हों है थो थ्योंग तो दूप से लोग काले होने लगे हैं इसका मतलब है कि थोड़ नजदिक आ गया हो एक दो सुथ नजदिक आई गया है इसलिए हम लोग सब स्यावने होने लगे हैं यह दिविक क्रिष्ट में स्यावला खुद आवतारी लिया स्यावलों बात अलग चीज़ें तो सब गोरे थे बाकी सब बाकी अला स्यावला थे सर्वं जगता संयम्लिमक्त्त प्रतमी आई है सुर्या सुष्टू य्रयते तोया तिन रसान रशमीन प्राणां धियोवा जगत एती बित्पत्त है सुष्टू इरेति सूर्या सम्यक प्रकार से इरन करता है जलाजियों को बाड़ता है यह रसों को थापन करता है प्रत्मी में अधो अपने रश्मियों को सगल प्राणों की ओर सम्यक प्रकार से इरन प्रेणा करता है प्राणान इरेते अधो धियोवा इरेते विगल पे तोय जगत के प्रती जल को समय प्रकार सिफ्तन करता है जगत के अंदर अपने रश्मियों को समान रुपन सरुतर फैलाता है जगत के अंदर सकल इंद्रियों को प्रणा देने वाला है जगत के अंदर सकल जीवोंगे अपने बुद्धी को ध्योयो नहा प्रचोदयात जहां हमारे बुद्धी के प्रणा देने वाला है आते उसका नाम सूरिया प्राजापत्य प्रजापत्य प्रजापत्य इश्वर से सभशा इनागर्ब का कारिता इता हो अंत्रै यामि मांते में आपको हां के प्राजापत्री प्रग पुर्चानुघ काM round प्रजापति कोई दोश नहीं अज्य पहला पक्षम इश्वर को लिया दूसरे पक्षम हिरन नगर्व को लिया यह प्राजापत्य विवहामने विगमया रश्मीन विनाशे विघटया आप अपने रश्मियों को विईव करें कि अभी घटन कर दे विनाश कर दे सीदी शी बाद है खतम कर दो अजा आपने में समेट लो यह आपने में समेट लो नहीं करो आत्मनहा तेजो क्यूंकि आपका तेज़ है न आप और पही को संभार ना पड़ेगा मैं तो इसको अलग करके रख नहीं सकता जो आपकी है तो आप सुझालिए या आप इसको हटाईए मैं इसे में कुछ नहीं कर सकता इसरे करते हैं यह तो आपका तेज़ है आत्मनात ते जो समुहा संशिपा एना हम शक्नियाम दृष्टम जिस माध्यम से मैं आपका दृषण कर सकूँ अनभव कर सकूँ तेजे साही अपहत दृषटी रमने शक्नियाम तो सरुपम अनजे सा दृष्टम कि आपका या बाही जो तेज है न उससे हमारी दृष्टी आप हत हो जाती है नश्ट प्राय हो जाती है और रौंदित कर देता हमारी दृष्टी को आते वे नशक नियामत सुरुप मन्जसा दृष्टुंग इसरे में आपके सुरुप को आनयास इन रश्वियों कर आते वे अनुभव नहीं कर पाऊंगा विद्योतनि वरूप आनम अतोपसंगरती जहां जैसे बिजली के समाने सगल रुपों को परकाशे तो करता है लेकिन आप बिजली को देखनी बात नहीं है इतना तेजी से आता और चला दर्फा है तद्वत यहां पर भी समझिए हम जो है आते इसको आप समेट लीजिए यते तवरूपम सर्वकल्यानानाम अतिशेन कल्यानम कल्यानतम तत्ते पश्यान ताकि मैं आपका जो दूसरा रूप है कौन है वो कल्यानतम यह बाई है ना यह बाई है नहीं आपके अपन असली जो कल्यानतम रूप है कल्यानानाम अतिशे इन कल्यान में पदार्ज होता है तो कल्यान तमम कहा जाता है तत्ते पश्यामी मैं उसका अनभव कर सकूँ पश्याम वयम वचन वित्याजी ना पश्यामी वोला लेकिन पश्याम होनी चाहिए